तो Suborbits का हम लोग लास्ट क्लास में हम लोगों ने करा था क्या? Shape, different types of suborbits, S suborbit, spherical, P suborbit, dumbbell, D suborbit, double dumbbell, F suborbit, flower shape और क्लोव शेप, और एफ ऑनवर्ड्स जी एफ सारे के हम लोग, अ, उनका क्या लिखते हैं फाइनली? कॉम्प्लेक्स शेप। ठीक है, अ, Suborbits बेसिकली क्या है? कोई पाथ है या एरिया है? आर्बिट्रेरी पार्ट है स्पेस का या डेफिनिट पार्ट है? डेफिनिट पार्ट है। और उस डेफिनिट पार्ट में इलेक्ट्रॉन मोशन में रहता है या डिलोकलाइजेशन में? और डिलोकलाइजेशन के दौरान इलेक्ट्रॉन की फाइंडिंग प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होती है। और उसके डिलोकलाइजेशन को मैथमेटिकली स्केच किया जाता है किस टर्म में? वेव इक्वेशन के टर्म में। क्या कहलाता है? Schrödinger's wave equation. और श्रोडिंगर्स वेव इक्वेशन को सॉल्व करके बहुत सारी फीचर्स, बहुत सारे प्रॉपर्टीज आते हैं। One of them is quantum number. Quantum number उनमें से एक है श्रोडिंगर वेव इक्वेशन के मैथमेटिकल सॉल्यूशंस में से। फिर हमने बोला था कि इलेक्ट्रॉन का पार्टिकल नेचर इस तरह से किसने दिया? थॉमसन, जिसने इलेक्ट्रॉन डिस्कवरी करी। इलेक्ट्रॉन का, अ, वेव नेचर किसने दिया? श्रोडिंगर। डी ब्रॉगली का भी नाम आ सकता है और ऑप्शन नहीं रहने पर हाइजेनबर्ग का भी नाम आ सकता है, डिपेंड करता है, बट आप प्रेफरेबली किसको टिक करेंगे? श्रोडिंगर को। और इलेक्ट्रॉन का डुअल नेचर किसने दिया? हमने बताया आपको डी फॉर डी ब्रॉगली और D for dual. De Broglie का एक इक्वेशन था lambda equals to H by M V, नहीं लिखा था last class de Broglie's equation में, वहां पे लिख देना जहां पे डी ब्रॉगली वाला लिखा था डुअल नेचर, जहां लिखा गया था ना डुअल नेचर, वहां पे किसी भी मैटर का डुअल नेचर है ये प्रपोज्ड बाय डी ब्रॉगली, और इन्होंने एक इक्वेशन दिया है lambda equals to H by M V, lambda equals to H by M V. इसमें एच क्या है लोग? प्लैंक्स कांस्टेंट पढ़ा है हम लोगों ने। और व्हाट इज एम? मास। अगर इलेक्ट्रॉन के लिए लागू कर रहे हो तो इलेक्ट्रॉन जो भी मैटर का है तो उसका मास आ जाएगा। लैम्डा रिप्रेजेंट्स वेवलेंथ, तो wavelength is the property of matter और wave, wave represents wavelength.
And v represents speed, and speed is the property of wave और मैटर। मैटर स्पीड किसका प्रॉपर्टी हुआ? तो इस एक इक्वेशन से लोग क्या-क्या इसमें कनेक्टेड है, वेव भी है और मैटर भी है। तो वेव और मैटर मतलब पार्टिकल नेचर दोनों के बीच का जो एक रिलेशनशिप है वो डी ब्रॉगली का ये इक्वेशन है, lambda equals to H by M V. ये वहाँ पे ऐड कर देना है जहाँ पे डी ब्रॉगली का क्या था, ड्यूअल नेचर हमने डिस्कस किया था, ठीक है। Suborbits में जब इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइज होते हैं तो आ, उनकी फाइंडिंग प्रोबेबिलिटी अपन क्या बोलते हैं, मैक्सिमम। और अगर परसेंटेज में उसको बताना हो 90 टू 95। कभी नहीं बोलते हैं कि सब ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन फाइंडिंग प्रोबेबिलिटी 100% होगा, क्यों बोलोगे? कभी नहीं बोलोगे। डायरेक्शनल प्रॉपर्टी पर एक बार बात करते हैं, ध्यान देना लोग। एस सब ऑर्बिट, एस जो है वो डायरेक्शनल है आपका या नॉन डायरेक्शनल? क्या मतलब हुआ? आपके इलेक्ट्रॉन के क्लाउड को डायरेक्शन मिला हुआ है एस में या नहीं? जो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी है एस में क्या होता है उनका? स्फेरिकल सिमेट्री है, चारों तरफ इलेक्ट्रॉन स्कैटर्ड है स्फेरिकल सिमेट्री पर, या यूँ कह लो कि इलेक्ट्रॉन एक स्फेयर की बाउंड्री पर, स्फेयर की बाउंड्री पर इक्वली हर तरफ क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड है इक्वली ना, क्योंकि सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन है ना ये। तो एस ऑर्बिटल आपका डायरेक्शनल हुआ कि नॉन डायरेक्शनल हुआ? क्या हुआ? नॉन डायरेक्शनल। अरे यार एक स्फेयर का क्या डायरेक्शन यार, तो एस ऑर्बिटल या एस सबसेल, फिलहाल सबसेल बोल रहे हो, वो डायरेक्शनल हुआ कि नॉन डायरेक्शनल? पी वाला डायरेक्शनल हुआ या नॉन डायरेक्शनल? कैसे? जो आप डंबल लिख रहे हैं, ड्रॉ कर रहे हैं, उसमें एक्चुअली वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अगर बीच से एक्सिस पास कीजिए तो उस एक्सिस पर लटका हुआ। अरे कुल्फी देख रहे हो, कुल्फी, तो कुल्फी में क्या है? और बर्फ का गोला खाए हो भिंगो भिंगो के, तो बर्फ का गोला जो खाते हो उसमें कोई डायरेक्शन नहीं है, वो स्फेरिकल है। लेकिन कुल्फी जो खाते हो तो पूरी कुल्फी को एक चीज पकड़े हुए, कौन सी चीज? एक एक्सिस पकड़े हुए, वो जो डंडा बीच से निकला हुआ।
है ना, स्टिक जो बीच में है, तो स्टिक क्या किए हुए, वो पूरी कुल्फी को पकड़े हुए। तो पी और सबसेल या ऑर्बिटल कह लो, वो वैसे ही वहाँ पे इलेक्ट्रॉन है कि इलेक्ट्रॉन का जो हमारा डिपोजिशन है उसको कौन पकड़े हुए, एक, एक एक्सिस पकड़े हुए। क्लियर हुई चीजें? तो पी सबसेल डायरेक्शनल हुआ या नॉन डायरेक्शनल? डायरेक्शनल। और एस क्या हुआ? Non directional. डी क्या होगा? Even more directional than P. कारण वहाँ पर एक नहीं दो दो एक्सिस है, एक वाला ये वाला इसका एक्सिस और एक ये वाला इसका एक्सिस, है ना। तो चलो आ जाओ, यहाँ पर पॉइंट वाइज अपन लिखते हैं। एस सबसेल डायरेक्शनल या non directional? Non directional. Electron density equally scattered in all directions with spherical symmetry ना, किस सिमेट्री के साथ ये स्कैटर्ड है? स्कैटर्ड समझते हो, फैला हुआ, छितरा हुआ जिसको बोलते हो। तो इलेक्ट्रॉन की जो आपकी डेंसिटी है वो इक्वली स्कैटर्ड है किसमें? सारे डायरेक्शंस में विथ स्फेरिकल सिमेट्री ना। इसीलिए एस सबसेल को लोग क्या बोलोगे? डायरेक्शनल या नॉन डायरेक्शनल? ऐसे भाई साहब जब सात बजे तक आप आते रहेंगे, हम्म? चलो अगला पी सबसेल क्या लिखा जाएगा? डायरेक्शनल। क्यों बोला गया लोग डायरेक्शनल? क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी है, electron density lying along the axis, नहीं, लाइंग अलोंग द एक्सिस, सही है। तो आप इसको ऐसे बना सकते हैं, ये आप देखिए, ये अगर आपका न्यूक्लियस है, आप अगर एक डंबल क्रिएट करते हैं तो इलेक्ट्रॉन का जो हमारा डेंसिटी है वो आपको दिखेगा, लगेगा एक कुल्फी की तरह, क्या है, एक स्टिक पर टिका हुआ, उसी स्टिक में वो बंधा हुआ। इसके बाद भी हर जगह इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइज हुआ है या नहीं?
लेकिन ये वाला जो एरिया है वो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी वाला एरिया है, नहीं? और इसी में एक बीच से क्या निकालते हो? एक्सिस निकालते हो। और इसी को क्या बोलोगे लोग? एक्सिस ऑफ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। क्या बोलोगे? एक्सिस ऑफ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बोलोगे ना? छोटू थोड़ा सा वॉल्यूम दो तो हल्का सा। आवाज जा रही है? एकदम सही है, पक्का? तो electron density lying along the axis, तो हमारा पी वाला सबसेल क्या क्या लाया? डायरेक्शनल, और एक वाला और है डी सबसेल, ये डायरेक्शनल हुआ या नॉन डायरेक्शनल? हाँ, even more directional than P subshell ना, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कितने एक्सिस पर है? दो एक्सिस पर है। आप ड्रॉ करते हैं तो एकदम बड़े आराम से आप कंफर्टेबली इस बात को समझ पाते हैं। एक एक्सिस आपको ये वाला मिला हुआ है और एक ये वाला, नहीं? तो इस तरह से डायरेक्शनल प्रॉपर्टी की अगर बात करें तो एस से ज्यादा हो गई किसकी? पी की, और पी से ज्यादा हो गई किसकी? और इवन एस क्या है हमारा? नॉन डायरेक्शनल। क्लियर हो गए? और इसका, अ, आपको यूज होगा इस प्रॉपर्टी का केमिकल बॉन्डिंग में कि कौन सा केमिकल बॉन्ड स्ट्रांग होगा, जो नॉन डायरेक्शनल ऑर्बिटल बॉन्ड बनाएगा या डायरेक्शनल वाला बनाएगा। डायरेक्शनल बॉन्ड बनता है ओवरलैपिंग से या शेयर से बनता है ना। तो एस को स्फेयर है, दो स्फेयर को अगर आप शेयर कराना चाहेंगे तो स्फेयर एक पॉइंट पर टच होगा और डंबल एक कॉन्टेक्ट एरिया लेकर टच होगा। इसीलिए जो डायरेक्शनल ऑर्बिटल होगा वो बॉन्ड स्ट्रांग बनाता है। आप वैलेंस बॉन्ड थियरी में इसका एप्लीकेशन करेंगे कि एस एस बॉन्ड से स्ट्रांग होता है पीपी और पीपी बॉन्ड से स्ट्रांग होता है डीडी। तो इसका लॉजिक क्या निकल के आएगा? क्योंकि D is more directional than P and P is more directional than S. ठीक है, तो चलो ये डायरेक्शनल प्रॉपर्टी था, डायरेक्शनल है बट वो एफ वाला सब हम लोगों को पढ़ना नहीं है, बट डायरेक्शनल। तो ये डुअल नेचर वाला वहां पे लिखना था, कहां पे? जहां डी ब्रॉगली वाला लास्ट क्लास हम लोगों ने मिस किया था, ये वाला और डायरेक्शनल प्रॉपर्टी वो ये ऐड करना। चलो नेक्स्ट पेज में हम लोग आते हैं। किसी को कोई डाउट है इसमें? कुछ भी कोई पूछोगे? क्लास आओगे रेगुलर तभी तो पूछोगे। हाँ, गायब रहे तो आने के बाद भी सुबह सुबह सोते हो। छोटू चाय लोगे? ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, बोलोगे तो मंगवा दिया जाएगा, बस तुमसे चार्ज ले लिया जाएगा उसका। कॉफी, हाँ कौन लीजिएगा बताइए, किसने कॉफी डिमांड किया? अरे बोल बेटा कॉफी क्या तुमको हम, अ, पोटेशियम साइनाइड का घोल पिलाएं, तुम बताओ तो किसने डिमांड किया?
हम समझ सकते हैं सुबह सुबह नींद आती है। हाँ? अच्छा आती नहीं है सर, बहुत कसकर आती है। अच्छा कभी सोचते हो पढ़ाने वाले को नींद आ गई तो क्या होगा? वही बात हुआ ना, बस ड्राइवर को नींद आ गई और तुमको नींद आई, दोनों में डिफरेंस है ना। चलिए आइए, ऑर्बिट्स एंड Suborbits, ध्यान दो अच्छे से। Relative properties, orbits and suborbits, relative properties अच्छे से देखोगे लोग। एक तरफ रखते हैं ऑर्बिट को, ऑर्बिट का ही दूसरा नाम क्या है? शेल। और दूसरी तरफ रखते हैं अपन सब ऑर्बिट को, सब ऑर्बिट का ही दूसरा नाम है सबसेल, बोलते हो ना। ऑर्बिट को आप किस कॉन्सेप्ट से लाते हैं? ऑर्बिट का कॉन्सेप्ट क्लासिकल। किनका कॉन्सेप्ट है दिया हुआ? मोदी जी का, मोदी जी का। तो क्लासिकल कॉन्सेप्ट, बोर्स मॉडल 1913 ना, बोर साहब उस जमाने के मोदी जी कहे जाते थे। सब ऑर्बिट का कॉन्सेप्ट क्वांटम मैकेनिकल। अब आप सब ऑर्बिट को फील कर पा रहे हैं। और ये समरफील्ड 1925-26, ये पक्का बंदा नींद में। क्वांटम मैकेनिकल कॉन्सेप्ट 25-26, और देने वाले साइंटिस्ट के लिए क्रेडिट क्या बोलिए? अरे नाम तो बताओ। सिर्फ समरफील्ड। समरफील्ड कहां से लाए समरफील्ड? अरे कौन लाया समरफील्ड भाई? हमने कब कराया है समरफील्ड? अरे चचा उचा का नाम ले रहे हो? अरे कहां से आवाज आई समरफील्ड?
किसने इंट्रोड्यूस किया क्वांटम मैकेनिकल कॉन्सेप्ट? फिर समरफील्ड। क्या हमने करवा दिया क्या समरफील्ड? तो फिर समरफील्ड क्यों पूरी दुनिया लगे हुए हो? नहीं, ऐसा तो हमने कहीं कुछ नहीं लिखवाया लोग। हेजनबर्ग, श्रोडिंगर, डी ब्रॉगली साफ साफ लिखवाया है। चढ़ाए उड़ाए हो क्या बे? कितनी बार बोला है अगर लेने का मन करे तो शनिवार के रात को लेते हैं बेटा, और वो भी थोड़ा पानी ज्यादा मिला लेते हैं उसमें। आज ट्यूसडे है ना, छी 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 छी। शनिवार की रात को लिया करो कि रविवार को लंबा सोना है, सोमवार को लेकर क्या जाते हो? समरफील्ड का नाम ही नहीं कहीं आया तो समरफील्ड समरफील्ड इधर उधर इधर हर जगह क्यों नाम ले रहे हो? दादाजी थे। श्रोडिंगर, हाइजेनबर्ग, डी ब्रॉगली, बहुत सारे लोगों का इस, इसमें बहुत सारे लोगों का योगदान। ये तीन मुख्य रूप से अपन बोलते हैं, नहीं 1925 26। चला जाए बेटा। सेल को आप के एलिमेंट से दिखाते हैं, सब सेल को किस टर्म से दिखाते हो बेटा? SPDF. S stands for sharp, S stands for sharp, P stands for principal, not principal, principal. D stands for diffused and F has been extracted from fundamental. F को कहां से लिया गया? G को लिया गया है जनरेटेड से। तो वो KLMN से आप कैपिटल लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं और इसको स्मॉल अल्फाबेट से आप रिप्रेजेंट करते हैं। तो आप अच्छे से दिमाग में बिठा लें, एस ब्लॉक पिछले दिन भी हमने बोला था कैपिटल एस से नहीं लिखते हैं। पी ब्लॉक बोला था हमने, पी ब्लॉक लोग कैपिटल पी से, डी ब्लॉक कैपिटल डी से नहीं लिखते हैं। हाय रे दुनिया, ब्लॉक वाला सारा स्मॉल से लिख लिया और जिसको स्मॉल लिखना चाहिए उसको कैपिटल से लिख लिया। तो इस तरीके का रिप्रेजेंटेशन नहीं होता है। जब भी आप S P D F G H sub orbit का रिप्रेजेंटेशन लगाएँगे तो स्मॉल लेटर से, ठीक है। आइए मैथमेटिकली इस के एल एम एन को, सेल को प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से रिप्रेजेंट किया जाता, n equals to one two three. आप पहले भी कर चुके हो, पहले सेल को एन इक्वल्स टू क्या लिखते हो, वन, दूसरे सेल को एन इक्वल्स टू। फर्क ये था कि पहले आपको ये समझ में आता था, हमने एन जो रख दिया वो मैथ्स में जैसे अपन मान लेते हैं पहला संख्या n equals to one, second number is n equals to two, पहले ये समझते थे, बट ये वो नहीं है, ये क्वांटम नंबर और ये श्रोडिंगर वेव इक्वेशन को सॉल्व करके आया। क्लियर है? और ये एक संयोग है, आप इसको कह सकते हैं कि अनफॉर्चुनेटली एन का वैल्यू आपको वन से मिला, अगर जीरो से मिल रहा होता या नेगेटिव में मिल रहा होता तो आप फर्स्ट सेल को माइनस वन एन के साथ जानते या जीरो एन के साथ जानते, जो भी आता। इसीलिए आप वहाँ एन को जो काउंटिंग नंबर समझ रहे हो वो काउंटिंग नंबर एन नहीं है, इंटीजर है, सब कुछ है, वेल एंड गुड, समझने के लिए सब फील लेने के लिए फील भी ले लो, बट वो एन है क्या, एक क्वांटम नंबर है जो श्रोडिंगर वेव इक्वेशन को सॉल्व करके आया है, जिसका वैल्यू, और वैल्यू कहां से शुरू हो जाता है उसका, वन से। ये एक संयोग, ठीक है। तो चलो क्या लिखा जाए लोग, मैथमेटिकली रिप्रेजेंटेड बाय सेल को ना, क्या बोला हमने, principal quantum number N, N ना, एन ना, principal quantum number N given by Modi ji, ठीक है, गिवन बाय बोर। और सबसेल को, हाँ सबसेल को मैथमेटिकली रिप्रेजेंटेड बाय किस चीज से रिप्रेजेंट करते हैं, अजीमुथल क्वांटम नंबर, क्या बोलते हो, या सेकेंडरी या सब्सिडरी सब्सिडरी क्वांटम नंबर किसको जी? किस चीज को? सबसेल को। किससे रिप्रेजेंट कर रहे हो? अजीमुथल। एजी नहीं बोलना, अजीमुथल, अजीमुथल, एजीमुथल नहीं बोलना, घरवाली नहीं है तुम्हारी, क्वांटम नंबर है अजीमुथल क्वांटम नंबर या सब्सिडरी या सेकेंडरी क्वांटम नंबर क्या है? एल। इसको पुकारोगे बेटा, सॉरी, ये दिया गया था आपके चचा के द्वारा, गिवन बाय समरफील्ड। ठीक है, आपके एनसीईआरटी में दी हुई है, इसलिए आपको ये नाम पता होना चाहिए कि, अ, who did, who did introduce principal quantum number? Bohr. Who did introduce azimuthal quantum number? Sommerfeld. L, L से रिप्रेजेंट करते हो। अब आ जाओ, कैसे इसको कनेक्ट करते हो? मतलब सेल को आप मैथमेटिकली एन से रिप्रेजेंट कर रहे हो और सबसेल को मैथमेटिकली एल से। जैसे के सेल है अगर आपका, तो आप क्या लिख रहे हो? N equals to L cell है, एन इक्वल्स टू टू। और महज अपन ये क्लियर कर रहे हैं अब कि ये एक काउंटिंग नंबर नहीं है, ये एक काउंटिंग नंबर नहीं है, ये सोल्यूशन है, mathematical solution. Schrodinger's wave equation के बहुत सारे सोल्यूशन है मैथमेटिकल, बहुत सारी चीजें वहाँ से आती है, जिनमें से एक क्या है? क्वांटम नंबर। क्वांटम नंबर क्या है आगे और डिटेल में पढ़ोगे। तो ये आपका ऑब्टेन्ड बाय सॉल्विंग किस चीज को? S W E. What does it mean? Schrodinger's wave equation. तुम लोग बोलते क्यों नहीं हो भाई? तो रिप्लाई करोगे ना पीछे से। सिर्फ लग रहा अकेले हम ही पढ़ा रहे हैं और हम ही पढ़ रहे हैं। एस सबसेल के लिए ध्यान से एल की वैल्यू जीरो, एस के लिए एल की वैल्यू देख रहे हो सोल्यूशन में अब जीरो से स्टार्ट हुआ तो जीरो से सही, वहाँ पे वन से स्टार्ट हुआ तो वन से सही, इसलिए हमने बोला ये काउंटिंग नंबर मत समझ लो, वो आया है मैथमेटिकल सोल्यूशन ऐसा। पी के लिए आप क्या लगाते हो? एल की वैल्यू वन, डी के लिए एल की वैल्यू, एफ के लिए एल की वैल्यू, जी के लिए एल की वैल्यू फोर लेते हो। और ये भी इसी तरीके से कहाँ से आया है?
श्रोडिंगर्स वेव इक्वेशन का मैथमेटिकल सॉल्यूशन है सारे क्वांटम नंबर्स। कितने तरह के क्वांटम नंबर्स होते हैं? चार। कितने तरह के? चार। लेकिन इसमें से तीन ही तरह के क्वांटम नंबर होते हैं चार में से, जो श्रोडिंगर वेव इक्वेशन का सॉल्यूशन है। चारों नहीं है, आगे सीखेंगे हम लोग, तीन ही तरीके का, एक स्पिन क्वांटम नंबर नहीं है उसका सॉल्यूशन। तो चलो ये वाला हुआ। अब नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं हम लोग। किसी ऑर्बिट में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? किसी एनथ ऑर्बिट में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं? Two N square. तो उसी तरीके से किसी एलथ सब ऑर्बिट में number of electrons equals to two into two L plus one. Orbit को एन से बोल रहे हो, एनथ ऑर्बिट, तो सब ऑर्बिट को किससे बोलोगे? एलथ सब ऑर्बिट। ऑर्बिट को आपने बोला एन से, एनथ ऑर्बिट, तो सब ऑर्बिट को किससे बोलोगे? एल से, एलथ सब ऑर्बिट। तो चलो आ जाओ नेक्स्ट पेज पे। Any nth orbit can have maximum number of electrons equals to 2n square। और यहां से आप लाते हो के सेल, जब हम बोले तो n equals to 1 में दो इलेक्ट्रॉन, जब आप L cell बोलते हो n equals to 2 में 8 इलेक्ट्रॉन्स, M में इस तरह से लोग 18 इलेक्ट्रॉन्स, और N cell में इस तरह से, इस तरह से बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। अब इधर भी आ जाओ, any lth suborbit can have maximum number of electrons equals to 2 into, क्या बोला लोग हमने, 2 into 12 plus 1, जहां पर L क्या है, अजीमुथल क्वांटम नंबर, जो किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है, सबसेल को, ठीक है। तो अगर आपका S subshell है तो आपने बताना है इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मैक्सिमम कितना, L की वैल्यू कितनी रखी जाएगी S के लिए, S के लिए L, P के लिए, D के लिए, F के लिए, P के लिए, सुन तो लिया कर भाई, P के लिए, P के लिए 1, S के लिए, D के लिए, G के लिए 4, D के लिए जी के लिए कितना? फोर। डी के लिए टू, पी के लिए S, G four, D P F G S. टूटा नशा? टूटा? या आप नींबू पानी भी पिलाया जाए। तो L equals to zero, तो कितना इलेक्ट्रॉन आ गया? दो ना। अच्छा, आप बोलते हो इसीलिए सब सेल में दो इलेक्ट्रॉन। चार चार का डिफरेंस याद करो, पहले करते थे ऑर्बिट में। तो बेसिकली क्या था लोग यहाँ पर कॉन्सेप्ट कि अपना L का वैल्यू चेंज हो रहा है, तो इस यहाँ पर L है जीरो, यहाँ L क्या है वन, तो L one आएगा तो two into one plus one, छह इलेक्ट्रॉन आ गया इसी वजह से। समझ में आ गया? यही वजह था कि आपको क्या दिख रहा था बेटा कि वो चार चार का डिफरेंस आ रहा है। डी सबसेल टेन इलेक्ट्रॉन्स, एफ वाले में फोर्टीन, गुड। जी सबसेल चार के डिफरेंस पर इसी वजह से वो आ रहा था, ठीक है। तो किसी भी एनथ ऑर्बिट में टू एन स्क्वायर का फॉर्मूला लगता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के लिए, ऑर्बिट में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के लिए टू एन स्क्वायर और सब ऑर्बिट में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के लिए two into two L plus one. इसी को बहुत सारे लोग फोर एल प्लस टू भी पढ़ाते हैं, वो भी सही है, लेकिन क्यों टू लगा करके बोलना चाहिए इसका एक अपना लॉजिक है, वो आगे एक्सप्लेन हो जाएगा, ठीक है। जैसे आप कभी सुने हैं इसमें फोर एल प्लस टू होता है इलेक्ट्रॉन, नहीं सुने हो? इसमें फोर एल प्लस टू भी बोला जाता है, लेकिन ज्यादा बेहतर है क्या बोलना, two into two L plus one. क्यों, ये आगे आप समझेंगे। अब आ जाइए रेडियस की बातें करते हैं। रेडियस से पहले अब दोनों कॉन्सेप्ट को एक बार मिलाते हैं आराम से। तो मोदी जी कहते क्या है, सेल को तोड़ के सब सेल आ रहा, सेल को रिजॉल्व करके सब सेल आ रहा। मोदी जी बोल दिए, सॉरी बोर साहब, हाँ आप लोग समझ ही गए। बोर्स थियरी या बोर्स मॉडल में बहुत सारी खासियतें, बहुत सारे मेरिट हैं। बोर पहले ऐसे साइंटिस्ट रहे जिन्होंने एटम में इलेक्ट्रॉन की स्पीड कैलकुलेट करी, जिन्होंने एटम में अलग-अलग ऑर्बिट का रेडियस कैलकुलेट किया, जिन्होंने एटम में एनर्जी को कैलकुलेट किया, पहले ऐसे साइंटिस्ट रहे। तो बोर के नाम पर बहुत सारे क्रेडिट्स हैं। छोटू सोओगे तो बॉटल फेंक के मारेंगे, तुम दोनों को कह रहे हैं, और डेली सो रहे हो आजकल तुम, पहले नहीं सोते थे तुम। अरे यार तुम पिछले दिन भी बता रहा था कि तबीयत ठीक नहीं है, पिछले दिन क्या बताया था, कुछ बताए थे पिछले दिन। अच्छा पिछले दिन बारिश में भींग गए थे तो तो यदि नींद आती है तो घर पे रहो ना। सुबह सुबह छह सात बजे यार कौन सोता है? तब वो सोता है जब बेड पे पड़ा रहो, उठ के आ गया तब कौन सोता है? बैल भी नहीं सोता है छह सात बजे में, बैल भी उठ जाता है। मत सोइए ना छोटू, ठीक है? चाय लेंगे, मंगवा दिया जाए आपके लिए। तो मनीष सर मंगवा रहे हैं अभी तो फिर आ जाएगा। लोगे? अब की बार सोए तो गाना गवाएँगे। तो सोने से जैसे नींद में जाओ उससे पहले एक गाना याद कर लो कि कौन सा गाना। आजकल ट्रेंड में कौन सा चल रहा है? एक नया आया है, तेरी कुरमाई के दिन आ गए। सुने हो? अरे नहीं सुने हो, आजकल बड़ा ट्रेंडिंग सॉन्ग है। दिन आ भी गए, सही बात भी है, शादी वाले दिन। तो देखना बेटा अच्छे से। तो बोर कहते हैं, हाँ हमने बोला बोर मॉडल में बहुत सारी खासियतें, क्योंकि पहली बार किसी ने स्पीड, रेडियस, एनर्जी, बहुत सारी चीजों का कैलकुलेशन करा, तो बेटा बहुत इंपॉर्टेंट हुआ। लेकिन उस मॉडल की सबसे बड़ी बुराई, सबसे बड़ी खामी यही है कि जब वो क्वांटम मैकेनिकल कॉन्सेप्ट आता है, इंट्रोड्यूस होता है, जिसमें इलेक्ट्रॉन को वेव नेचर मिल रहा होता है, उस समय में ये अपने कॉन्सेप्ट को उस कॉन्सेप्ट से लिंक कर देते हैं। नहीं आया समझ में? क्योंकि अपना गलत हो रहा है तो हमारा जब गलत हो रहा है तो अपनी गलती को छुपाने का एक सबसे अच्छा तरीका है क्या? दूसरे की गलती को ढूंढो। इसीलिए बोर साहब को मोदी जी कहा जाता है, बाकी तो आप समझदार हैं। हाँ, तो अपनी नाकामी को छुपाने के लिए पूरा का पूरा इन्होंने अपने कॉन्सेप्ट को इस कॉन्सेप्ट से क्या कर दिया? लिंक कर दिया। क्या दोनों लिंक होने लायक है? दोनों कॉन्सेप्ट क्या है? अलग-अलग चीजें हैं। वो एक सर्कुलर पाथ है, टू डायमेंशनल, और ये डेफिनेशन शुरू ही करता है it is three dimensional space. वो भाई साहब कहते हैं इलेक्ट्रॉन चलता है और ये कहते हैं इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइज होता है, कोई पाथ हो ही नहीं सकता इतनी हाई स्पीड के साथ। और ये क्या कहते हैं? एक सर्कुलर पाथ पर चलता है। तो क्या इस कॉन्सेप्ट को इस कॉन्सेप्ट से जोड़ा जा सकता है? दोनों बिल्कुल अलग चीज है, लेकिन बावजूद इसके बोर साहब क्या करते हैं, अपने कॉन्सेप्ट को इस कॉन्सेप्ट से कनेक्ट कर देते हैं। कनेक्ट करना मतलब समझ रहे हो बेटा, मतलब हाँ लिंक करना। जैसे समझो ना, ऐसे समझो ना, मेडिकल टर्म्स में हम लोग बड़ा अच्छा हम एग्जांपल दे देते हैं। आप ये भी बोलते हैं डॉक्टर्स आपको दवा देते हैं, गंभीर बीमारी है, गंभीर समस्या, गंभीर समस्या को दिल पे मत ले लेना। तो डॉक्टर क्या बोलते हैं? दवा खाइए, बाकी भगवान की मर्जी।
हाँ, और आपको दुआ की जरूरत है। आप क्या कर रहे हैं, एक साइंस वाले कॉन्सेप्ट को एक अज्यूम्ड कॉन्सेप्ट से, अनसीन कॉन्सेप्ट से, जिसको नहीं जानता है लोग क्या है उसके बारे में लोगों को नहीं मालूम है, उससे आपने क्या किया, कनेक्ट कर दिया। अब मान लो पेशेंट मर गया, हाँ, तो मर गया तो डॉक्टर साहब क्या बोलते हैं, ईश्वर की मर्जी के सामने किसी का कुछ चला है क्या? मतलब अपने फेलियर को कनेक्ट कर लिए किससे, दूसरे से कनेक्ट कर लिए। अब मान लो उस समय में बच गया, मर गया, तुम लकड़ियाँ वकड़ियाँ जोड़ जार लिए, चलो अब निपटा देते, हो गया एक आध दिन रोध हो ही लिया जाए। अचानक कई बार सुने होंगे न्यूज वगैरह में कि मरा हुआ घोषित कर दिया जाता है और लोग जी उठते हैं। बहुत बार होता अक्सर, कोविड टाइम में बराबर हुआ, सील पैक कर दिया और रख दिया, वो ले जा रहा है तो अंदर वाइब्रेशन हो रहा है। कोविड में खूब हुआ था इस तरह का। तो मान लो क्या हुआ, अनाउंस हो गया कि डॉक्टर ने बोल दिया कि अब ये नहीं रहे, और उस समय में अचानक दिखा कि वो तो जी गए, मतलब लाइफ आ गई। अब फिर डॉक्टर क्या बोलते हैं, ईश्वर की मर्जी। समझिए इसमें एक लॉजिक है, लेकिन क्या किया गया, इसको कनेक्ट किया गया बस समझने के लिए। डेफिनेटली किसी मेडिसिन ने लेट से असर किया होगा बेटा। क्या हम गॉड का वाकई साइंस में रीजन दे सकते हैं? नहीं दे सकते। तो किसी मेडिसिन ने लेट से असर किया होगा, या कोई फंक्शन होगा, दवा होगा, वही एक्टिवेट हो चुका, कोई फंक्शन एक्टिवेट हो गया जो शायद कुछ देर के लिए रुक गया होगा। तो चीजों को समझिए, एक्चुअल चीज क्या है और हम कनेक्ट किस चीज से कर रहे हैं। तो ऑर्बिट नाम का कोई चीज नहीं है, इलेक्ट्रॉन इस तरह से कोई सर्कुलेट नहीं करता है सर्कुलर पाथ पर, इलेक्ट्रॉन तो डिलोकलाइजेशन में रहता है। इसको इससे कनेक्ट कर देना क्या है, ये बहुत बड़ी बेवकूफी है। इसीलिए अगर आपसे एक लाइन में बोल दिया जाए बोर के तमाम पाप में से सबसे बड़ा पाप कौन सा है, तो बोलिएगा दोनों कॉन्सेप्ट को जोड़ने का। सबसे पहली लाइन अब यही हम लोग लिखने वाले हैं। क्वेश्चन इसको आईआईटी ने भी पूछा हुआ है, biggest shortcoming of Bohr model, shortcoming खामियाँ। क्लियर हुआ? उतने ब्रिलियंट थे तो ऐसा क्यों किए? डाल्टन साहब बेवकूफ थे, लेकिन तब भी क्या बोल रहे थे डाल्टन साहब, एटम डब्बा है डब्बा। थॉमसन साहब को बेवकूफ समझ रहे हो जो नोबेल प्राइज जीत करके गए, और जो इस रदरफोर्ड के क्या थे, टीचर, गुरुजी थे। तो तुम क्या कहना चाहते हो मेरे ऊपर? पेटवा दबा देंगे बेटा।
अपने आप को होशियार ना समझे जाए। तो कंबाइनिंग, इस पॉइंट को अच्छे से समझ लो, classical and कौन सा बेटा, क्वांटम मैकेनिकल कॉन्सेप्ट। और ये जो पॉइंट है इसके बारे में क्या लिखोगे, क्या लिखोगे बोलो? बिगेस्ट शॉर्टकमिंग या ड्रॉबैक क्या लो ऑफ बोर्स एटॉमिक मॉडल, कि वो ऑर्बिट के कॉन्सेप्ट को क्या करता है, सब ऑर्बिट के कॉन्सेप्ट से लिंक करता। इस पॉइंट को हाईलाइट भी कर लो थोड़ा, ठीक है। अब आ जाओ कैसे करते हैं। ये कहते हैं किसी भी एनवे ऑर्बिट को एन तरह के सब ऑर्बिट में रिजॉल्व किया जाएगा, तोड़ा जाएगा। या रफली इसको ऐसे समझो, क्या ऐसा बोल सकते हो कि सेल के अंदर सब सेल है? नहीं, सेल सर्कुलर है, प्लेनर है, तो एक प्लेन के अंदर थ्री डायमेंशनल कैसे हो गया? नहीं, नहीं बोल सकते हो ना, सेल के अंदर है। सेल को तोड़ा गया, समझो जैसे जिस तरीके से इसको कनेक्ट किया गया उसको समझा कैसे जा सकता है। सेल को रिजॉल्व किया गया सब सेल में, ऐसे बोल लो जैसे मान लो कोई वेक्टर है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के बीच में कोई वेलोसिटी वेक्टर, तो एक्चुअली ये एक लीनियर पाथ पर इसकी वेलोसिटी वेक्टर है, मतलब एक लीनियर डायरेक्शन है इसका। लेकिन आप क्या इसको तोड़ते नहीं हैं वी वाई और we x में? तो आपने क्या किया, एक डायरेक्शन में चल रही चीज को उसके दो डायरेक्शन की स्पीड में या उसको जाने पर फोर्स किया, तो क्या कर रहे हैं, एक वेक्टर को उसके कंपोनेंट्स में तोड़ रहे हैं। I cap, J cap, K cap, हम लोग थ्री डायमेंशनल, अ, वे में तोड़ते हैं ना, किसी वेक्टर को रिजॉल्व करते हैं। तो एक ऑर्बिट को रिजॉल्व जस्ट किया गया है किसमें, सब ऑर्बिट में, उससे ज्यादा आपको ध्यान नहीं देना। तो ध्यान दो किस तरीके से बोला गया है, any nth orbit is, any nth orbit is resolved to, हाँ गुड, एन सब ऑर्बिट्स। किसी भी एनवे ऑर्बिट को लो, कितने सब ऑर्बिट्स में तोड़ा गया बोलो? एनवे ऑर्बिट मतलब अगर पांचवा ऑर्बिट है तो कितने सबसेल में तोड़ा जाएगा? पांच। अगर दूसरा ऑर्बिट है तो कितने सबसेल में तोड़ा जाएगा? दो। तो एनवे ऑर्बिट को कितने सबसेल में तोड़ा गया? एन। तो आ जाओ, पह-, ध्यान दो अच्छे से, पहले ऑर्बिट को तोड़ रहे हैं, एन इक्वल्स टू वन, कितना इलेक्ट्रॉन? आराम से आराम से, कितने इलेक्ट्रॉन्स इसको तोड़ रहे हैं, तो कितने सबसेल्स मिलेंगे इससे आपको? दो क्यों मिलेगा?
N equals to one है ना, इलेक्ट्रॉन दो है, सेल तो फर्स्ट है, तो कितने सब सेल मिलेंगे आपको? वन। कौन सा सब सेल मिलेगा? एस। क्या मिला आपको? कोई दिक्कत? एल इक्वल्स टू क्या आया यहाँ पे? एल इक्वल्स टू जीरो और कितना इलेक्ट्रॉन? अगर एन इक्वल्स टू टू लिया जाए, एट इलेक्ट्रॉन्स, बोलो कितने सबसेल्स में तोड़ोगे? टू सबसेल्स। कौन कौन सा? आठ इलेक्ट्रॉन्स है आपके पास, तो एट इलेक्ट्रॉन्स के लिए एक एस आएगा और एक पी। ध्यान से, अब यहाँ पे टू लगा लो और टू पी लगाओ, यहाँ क्या लगाओगे? तो two S and two P. Two S के लिए एल का मान और कितने इलेक्ट्रॉन्स, और टू पी के लिए एल का मान कितने इलेक्ट्रॉन्स। जैसे वेक्टर के कंपोनेंट्स को जोड़ के वेक्टर वापस ले आते हो, वैसे ही छह इलेक्ट्रॉन दो इलेक्ट्रॉन वापस उस सेल के इलेक्ट्रॉन्स के बराबर ले आ रहे हो। किसी को कोई दिक्कत? अब इस तरीके से हम लोग किस सेल को तोड़ने जा रहे हैं? थर्ड को ना, ये सेकंड था, चलो आ जाओ थर्ड को तोड़ते हैं। एन इक्वल्स टू बोलो 18 इलेक्ट्रॉन्स, तो बोल बेटा क्या क्या टूटेगा? Three subshells, three S three P. चलो बताओ, एल इक्वल्स टू दो इलेक्ट्रॉन, एल इक्वल्स टू छह इलेक्ट्रॉन और L equals to two, ten electrons, और सबको ऐड करने पर वापस से वो 18 आ रहा। एक और एग्जांपल ले लो, अगर n इक्वल्स टू आपने 4 लिया, कितना इलेक्ट्रॉन्स हुआ? 32 इलेक्ट्रॉन्स, सही है। चलो किस किस में तोड़ोगे? 4s, 4p and 4f। चल बताओ बेटा, एल इक्वल्स टू कितने इलेक्ट्रॉन? बोलो कितने इलेक्ट्रॉन? बोलो कितने इलेक्ट्रॉन? बोलो एल इक्वल्स टू कितने इलेक्ट्रॉन? और सारे को ऐड करने पर वापस आ गया। एक चीज बताओ, किसी भी सेल में कौन-कौन से सबसेल होंगे, ये सेल वैल्यू पर, सेल नंबर के वैल्यू पर डिपेंड करेगा या नहीं? किसी भी सेल में कौन-कौन से सबसेल होंगे ये किस पे डिपेंड करेगा? सेल नंबर के वैल्यू पर। अगर वो फर्स्ट ऑर्बिट है तो एक ही सबसेल होएगा, अगर वो सेकंड ऑर्बिट है तो दो सबसेल होएगा, अगर वो फिफ्थ ऑर्बिट है तो पाँच सबसेल होगा। लेकिन हर बार एल की वैल्यू शुरू कहाँ से होगी? हर बार एल की वैल्यू शुरू कहाँ से होगी? क्लियर हो गया? और जरा देखो, फर्स्ट ऑर्बिट में एल समाप्त हो गया जीरो पर, सेकंड ऑर्बिट में एल एंड कर गया वन पर, टू पर नहीं वन पर। थर्ड ऑर्बिट में एल कहाँ पे एंड?
तो फर्स्ट ऑर्बिट में एल कहां पर एंड किया? फर्स्ट में जीरो पे। सेकंड में एल कहां पे समाप्त हुआ? वन पे। थर्ड में, फोर्थ में। इसका मतलब हुआ बेटा कि अगर कोई एनथ ऑर्बिट लिया जाए, क्या लिया जाए, तो यहां पर एल जीरो से स्टार्ट होगा और कहां तक पहुंचेगा बताओ? क्लियर हो गया? तो एन डिपेंड किया एल पर या एल डिपेंड किया एन पर? एन डिपेंड किया एल पर या एल डिपेंड किया एन पर? वेरी गुड। तो L is the member of set N बोल सकते हो। और एल का मिनिमम मान क्या है और एल की मैक्सिमम वैल्यू क्या है? कोई डाउट है इसमें किसी को? हाँ, मैक्सिमम लिखाएगा। ये काफी इंपॉर्टेंट हो गया। एल की मिनिमम वैल्यू जीरो और एल की maximum value N minus one. ठीक है, अब आ जाओ। अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इसमें कितना है? इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना है? ध्यान से, टू एन स्क्वायर, कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है? अच्छा देखना आराम से, देखना बेटा, इसमें अब ढेर सारे सब ऑर्बिट आ गए। उसी एनवे ऑर्बिट को तोड़ के मान लो ये कौन सा ऑर्बिट लिया गया? अरे टू एन स्क्वायर किस ऑर्बिट में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है? एनथ ऑर्बिट में। तो number of electrons nth orbit में। अब इसको तोड़ा गया सब ऑर्बिट में, तो पहले L इक्वल्स टू जीरो जब आएगा तो दो इलेक्ट्रॉन, तो आप इसको क्या लिख सकते हो? Two into two L plus one where L is zero. बोलो, इस वैल्यू में बेटा ऐड करोगे कौन सा value? Two into two L plus one, this time L equals to one. क्या आपको मेरी बातें समझ में आ रही है? क्या हो रहा है? एनवे ऑर्बिट में टू एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन हुआ। अब इस ऑर्बिट को हम लोग तोड़ रहे हैं किसमें? सब ऑर्बिट्स में। तो अपन जब इसको सब ऑर्बिट में रिजॉल्व करेंगे तो इसमें जितने सब ऑर्बिट्स होगा, होंगे, सारे के नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को जब ऐड करेंगे तो वापस किसके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के बराबर आ जाएगा? ऑर्बिट के नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के। क्लियर है चीजें? तो चलो आ जाओ। प्लस फिर से क्या करोगे? Two into two L plus one, L equals to, इस तरह से आगे बढ़ते जाओगे और कहां तक बढ़ोगे? Two into two L plus one, आखिरी बार क्या लोगे टर्म बेटा? L equals to N minus. क्या आपको ये समझ में आया अच्छे से? तो इसको और दूसरे तरीके से देखो, आईआईटी ने कैसे क्वेश्चन प्रेजेंट किया। क्या ये दोनों बराबर हो जाएगा? होगा ना? तो इसको देखो बेटा कैसे प्रेजेंट किया गया। Two n square equals to, bar bar two into two L plus one जोड़ रहे हो तो we assume summation, two into constant बाहर two L plus one, where L ranges from zero to, आपको ये समझ में आया? तो टू एन स्क्वायर एक्सप्रेशन को चार तरीके से आईआईटी ने पूछा, जिसमें एक ऑप्शन में यहां से दो गायब था, एक ऑप्शन में यहां से उसने वन से स्टार्ट करा था एल इक्वल्स टू वन से, और एक ऑप्शन में स्टार्ट तो जीरो से करा बट वहां पर समाप्त एन पर कर चुका था। समझ गए? तो ये एक बड़ा अच्छा इक्वेशन आ गया जो उसी को दूसरे तरीके से मैथमेटिकली लिखा गया। किसी को अब इसमें कोई परेशानी? हाँ बेटा, टू मल्टीप्लाई है ना, वो बाहर है मतलब कांस्टेंट है। टू के वैल्यू से कोई फर्क, मतलब अंदर के क्वेश्चन को फर्क नहीं पड़ रहा, नेट जो वैल्यू आएगी अंदर वाले क्वेश्चन की उसमें टू मल्टीप्लाई कर रहे हो। ये सभी को आ गया समझ में? किसी को इसमें कोई परेशानी, कोई डाउट है तो बोल लो। है छोटू? Two into two L plus one, ये समेशन सिंबल है ना, समेशन करते हैं ना अपन, वही। चलो अब, अब हम लोग बात करते हैं रेडियस पर, orbit radius, sub orbit radius. Orbit radius आपने खूब अच्छे से पढ़ा, N directly proportional radius N के पढ़े हो ना, ऑर्बिट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में। तो मान लो कोई लेट एनी, या ऐसे लिखो रेडियस, सबसे पहले आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या बोलते हो? ठीक। अब मान लो कि कोई nth orbit has been resolved to its suborbits, किसी nवें ऑर्बिट को रिजॉल्व किया गया इसके किसमें? सबऑर्बिट्स में, सही है। तो कोई nth orbit को रिजॉल्व किया आपने सबऑर्बिट्स में, तो मान लो आ गया NS, NP, ND, NF। आराम से सीखोगे।
कहाँ तक जाएगा या कहाँ तक रुक जाएगा ये डिपेंड करेगा किस पर? एन के वैल्यू पर। अगर एन टू है तो कहाँ पे रुक जाएगा बेटा? टू पी पर। अगर एन की वैल्यू फोर है तो वो कहाँ तक जाएगी वैल्यू लेके? एफ तक। अगर एन की वैल्यू थ्री है तो ये कहाँ तक जाएगी? थ्री डी तक जाएगी। सही है? तो किसी ऑर्बिट को हमने डिफरेंट Suborbits में तोड़ दिया। अब आराम से सुनोगे, ऑर्बिट हमने बार-बार बोला फील करने के लिए बस एक ऑर्बिट को नंबर के रूप में फील कर लो, सब ऑर्बिट अलग चीज है, वो अलग चीज है, ये स्पेस है। तो जो एस है वो एक एरिया होगा। मान लो आपका चौथा ऑर्बिट है, चौथा सेल है, फोर्थ ऑर्बिट, तो फोर एस एक एरिया होगा स्फेरिकल, फोर पी एक डम्बल एरिया होगा, नहीं समझ में आया, और फोर डी एक डबल डम्बल एरिया। कुछ डिफरेंस समझ में आया? एन एस, किसी एनवे ऑर्बिट का एस नहीं, डिस्टेंस को भी जरा गौर करो मेरे हाथों को ठीक से, एस पी, समझ में आया? क्या दिखाया? सर का स्क्रू ढीला है, यही दिखाया। एस और पी को आपने गौर किया बेटा, मैंने क्या किया, ये देख एस और पी क्लोज है न्यूक्लियस के, डी, तो एस और पी के इलेक्ट्रॉन्स न्यूक्लियस के बहुत क्लोज है। केमिस्ट्री में इस चीज को बोला जाता है पेनिट्रेशन। क्या बोला जाता है? तो अपन बोलेंगे कि एस और P Suborbits are highly penetrated, drilled अंदर की ओर, वेधित। और डी और एफ के लिए पेनिट्रेशन वर्ड ही यूज नहीं करेंगे क्योंकि ये बहुत दूर में। क्लियर हुआ अच्छे से? तो एस और पी Suborbits का जो एरिया होगा वो काफी क्या होगा? पास, और डी और एफ का जो एरिया होगा वो काफी दूर। तो ध्यान दो, ये न्यूक्लियस, ये देखो मैंने मान लिया बेटा एस, क्या एस इस शेप का है क्या? नहीं, वो एरिया हमने ऐसे दिखा दिया। तो पी भी यहीं पे आसपास है कहीं, लेकिन डी क्या है? आपको ये समझ में आया? तो हमने क्या बोला आपसे लोग? पेनिट्रेशन बढ़ रहा है, पेनिट्रेशन इंक्रीजेज। तो आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए एसपीडीएफ में पेनिट्रेशन ऑर्डर क्या होगा? S greater than P greater than D greater than F, तो पेनिट्रेशन इधर बढ़ा। तो आप यहां से दो पॉइंट बोलेंगे, क्या बोलोगे? पहला point S and P suborbits are highly penetrated, S and P suborbits are highly penetrated. समझ में आया लोग? बोलो। और वहीं क्या बोलोगे बेटा डी एफ के बारे में? इसके लिए पेनिट्रेशन वर्ड ही यूज नहीं करोगे, बोलोगे D and F suborbits are largely distant, suborbits are largely distant, मतलब काफी दूर है। कौन कौन? डी और एफ सबऑर्बिट्स काफी दूर है, जबकि एस और पी क्या है? काफी पेनिट्रेटेड है अंदर की ओर। क्लियर भी चीजें अच्छे से? ठीक है। अब रेडियस के मिले जुले एग्जांपल्स अगर आपसे डिस्कस किया जाए, रेडियस अगर आपसे पूछा जाए कि जल्दी से बताओ four S, four P, four D, four F में किसकी ज्यादा होएगी, तो एन लगाओगे या एल? अच्छा, आपको समझ में आ गया, रेडियस एन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हुआ और एल के भी डायरेक्टली हुआ, पता चला? अरे एल के भी ना डायरेक्टली हुआ जी, एल बढ़ा तो रेडियस बढ़ गया। तो ये बताओ लोग, अगर four S, four P, four D, four F में आपसे हमने रेडियस पूछा तो आप एन लगाने जा रहे हो या एल? एल, क्योंकि एन क्या है सब में सेम। तो आप बोलोगे कि सर इधर जाने पर L increases, that's why radius increases. कोई डाउट? अच्छा चल नेक्स्ट एग्जांपल दे रहे हैं। अगर लोग दिया हुआ है one S, two S, three S, four S, अब बताओ रेडियस किधर ज्यादा होएगा, एन लगाओगे या एल? एन ना, तो N increases, that's why radius. ठीक है, अब दोनों को मिला के लगाया example, two P three S, two P and N किधर बढ़ रहा है बेटा? राइट, और एल किधर बढ़ रहा है? लेफ्ट। तो अब अपने पास एक कंफ्यूजन आया कि एन लगाएँ या अपन एल लगाएँ, क्या लगाओगे? यदि मामला फंस जाए रेडियस के लिए तो पहले एन लगाओगे प्रिफरेबली। तो रेडियस किसका ज्यादा बोलोगे इस तरह से? बोलो, टू पी की या थ्री एस की, किसकी रेडियस ज्यादा होएगी? किसको हम लोग प्रायोरिटी पे लेंगे? किसको लेंगे, एन को या एल को? एन को। इसीलिए अगर एक एग्जांपल ये दिया जाए four S and three D, तो रेडियस किसकी ज़्यादा होएगी? आ, इसमें बहुत सारे लोग गड़बड़ करते हैं, वो थ्री डी की ज़्यादा बोलते हैं एनर्जी के कारण। याद है आपको एनर्जी थ्री डी की ज़्यादा थी, तो एनर्जी के कारण वो थ्री डी की बोल देते, वो गलत है। रेडियस किसका ज़्यादा होगा? फोर एस और थ्री। रेडियस के लिए पहले प्रेफरेबली क्या लगाओगे? एन लगाओगे। क्लियर हो गया? तो एस और पी सब ऑर्बिट आपको फील करना है कि वो न्यूक्लियस के काफी क्या होता, क्लोज, और डी और एफ सब ऑर्बिट क्या होता, काफी, ये काफी डिस्टेंस में फर्क होता। मान लो एक फास्फोरस एटम ले लोगे ना, लेट मान लो ऐसा, तो फास्फोरस का रेडियस ऑफ थ्री एस देखो zero point four seven angstrom, zero point, radius of three P देखो कहां पे है, जीरो पॉइंट फाइव फोर एंगस्ट्रॉम। अब रेडियस ऑफ थ्री डी देखो कहां है, टू पॉइंट फोर एंगस्ट्रॉम। आपको कुछ समझ में आया कितना का फर्क है? इसलिए हमने क्या बोला आपसे, एस और पी जो सब ऑर्बिट्स होते हैं वो क्या होते हैं, हाईली पेनिट्रेटेड होते हैं, जबकि डी और एफ सब ऑर्बिट बहुत डिस्टेंस पर होता। इसीलिए आप ऐसे इसको ऐसे फील करो कि एस वाला जो स्फीयर है ना, सोचो सोचो अच्छे से, मान लो एक इलेक्ट्रॉन एस सबसेल में और वही एक इलेक्ट्रॉन डी सबसेल में, और इक्वल टाइम के लिए, बराबर समय के लिए दोनों को डिलोकलाइज होने के लिए आपने छोड़ा, तो एस का क्लाउड क्या बनेगा? डेंस। एस का क्लाउड कैसा बनेगा? फील करो, डेंस बनेगा पूरा। लेकिन क्या डी का क्लाउड डेंस बनेगा? डी बड़ा एकदम फटा फटा सा डिफ्यूज्ड, नहीं, एकदम बड़ा मतलब थिन डेंसिटी दिखेगी, पतली डेंसिटी दिखेगी डी में, लेकिन एस का क्लाउड डार्क दिखेगा आपको। समझ में आया? इसीलिए डी सब ऑर्बिट जो होता है ना एटम में, हम लोग बोलते हैं कि इसके ढकने की क्षमता बड़ी खराब है, शील्डिंग एबिलिटी बड़ी पुअर है, और एस बड़े जबरदस्त तरीके से न्यूक्लियस को ढक लेगा। फिर से, फिर से न्यूक्लियस को कौन सा सबसेल अच्छे से कवर कर लेगा, एस या डी? समझ में आया क्यों? क्योंकि एस हाई डेंसिटी है तो क्लाउड बहुत डेंस है, लेकिन डी क्या है, बहुत दूर है तो इसकी डेंसिटी बहुत थीन है, बहुत पतली है, बहुत कम डेंसिटी है, इसलिए क्या वो न्यूक्लियस को ढक पाएगी अच्छे से? तो इसको बोलते हैं हम लोग शील्डिंग पावर, शील्डिंग एबिलिटी या पावर किसकी ज्यादा होती है? एस की। और डी की अच्छी होती है या खराब? बहुत खराब। डी की एबिलिटी बहुत खराब। तो ये आगे आप इस चीज को समझें। कोई यहां तक किसी के पास कोई डाउट हो तो पहले पूछ लो, कुछ भी अगर मन में आ रहा हो। बोलो छोटू। बैक
वहाँ पे एस पी डी एफ के बाद भी पेनिट्रेशन बढ़ेगा।
एसपीडीएफ के नहीं, उसके आगे भी लिख सकते हो, एफ के बाद जी लिख सकते हो, एच
बाद भी गैप ज़्यादा होगा या फिर सड़सठ और।
बहुत ज्यादा, ठीक है। चलो रेडियस वाला क्लियर। हाँ छोटू बोलो, लास्ट वाला कौन वाला? लास्ट वाला शील्डिंग, ये, ये वाला एग्जांपल समझ में नहीं आया? सो रहे थे तो छोटू इसमें सेल सेम है ना यार, तो सब ऑर्बिट का रेडियस डिपेंड रेडियस किस चीज पर करेगा? एन और एल दो चीज पर, तो एन इस बार सेम है तो एल के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। यहां पर क्या सेम है? एल सेम है सब सेल, तो किस पर डिपेंड करेगा? सेल पर। और यहां क्या है? दोनों डिफरेंट है, तो किससे पहले हम लोग कंसिडर करें? एन से, सेल से। और यहां भी क्या है? दोनों डिफरेंट है, सेल सब सेल, तो किससे कंसिडर करें पहले? एन से। सेल और सब सेल में पहले प्रायोरिटी पर रेडियस किसी से? कोई दिक्कत किसी को? चलो आप अब इसके बाद एनर्जी, क्या बात किया जाए? एनर्जी। आप ऑर्बिट एनर्जी को अच्छे से पढ़ चुके हैं, बढ़िया से हमने डिस्कस किया हुआ, एक बार फिर से लिख लो, थोड़ा सा ऐसे ब्रीफ करते रहे। क्या क्या बोलते थे आप ऑर्बिट एनर्जी के बारे में याद करो। E directly proportional N and delta E पढ़ चुके थे, और यहां से इसको हमने सॉल्व किया था एनर्जी एन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, मतलब n equals to one, E one से बड़ा ई टू, छोड़ दो बहुत बार लिखा हुआ, ई थ्री उससे बड़ा, और गैप में ई वन ई टू, मतलब पहले और दूसरे ऑर्बिट का जो एनर्जी गैप होता है वो आगे के सारे ऑर्बिट के एनर्जी गैप के सम से अकेले क्या होता है बड़ा, फिर दूसरे और तीसरे ऑर्बिट के एनर्जी का गैप जो होता है वो आगे के सारे ऑर्बिट के एनर्जी गैप से अकेले सम करके क्या होता है बड़ा। ये आपने अच्छे से करा हुआ है, ठीक है। अब हम लोग मूव करते हैं, किस पर आते हैं? सब ऑर्बिट एनर्जी पर। ध्यान से, जब आप सब ऑर्बिट एनर्जी की बातें करते हैं तो दो तरीके के सिस्टम की इसमें बात होती है। एनर्जी में अचानक से दो तरीके का सिस्टम डील होता है। एक डील होता है वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम और एक डील होता है मिनी इलेक्ट्रॉन सिस्टम।
अच्छे से सीखना पड़ेगा आप, यहाँ से इंपॉर्टेंट चीजें सब स्टार्ट हो रही है। एक वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम और दूसरा डील होता है मेनी इलेक्ट्रॉन सिस्टम, और दोनों सिस्टम में एनर्जी अलग तरीके से डील होती है। ठीक है, वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम मतलब वैसा एटम जिसमें एक ही इलेक्ट्रॉन, वो एरिया है बोर साहब का, हमने आपको बताया था, वो एरिया है किसका? बोर का। तो वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम जिसमें एक ही इलेक्ट्रॉन हो, जैसे हाइड्रोजन एटम या hydrogen like atom, hydrogen atom और हाइड्रोजन लाइक एटम, तो हाइड्रोजन के जैसा कौन एटम है वन इलेक्ट्रॉन वाला? बोलो, एच ई पर प्लस वन इलेक्ट्रॉन ले आओ, एल आई पर बेटा टू प्लस, बी पर थ्री प्लस। नहीं समझ में आया? तो या तो वन इलेक्ट्रॉन वाला एटम ले लो, या ऐसा एटम लेकर के उस पर इतना प्लस डाल दो कि वापस एक इलेक्ट्रॉन आ जाए। तो सोडियम आएगा इसका एग्जांपल, या Na पर टेन प्लस आएगा, Na पर टेन प्लस आएगा, Na नहीं आएगा डायरेक्ट एग्जांपल। क्लियर है? अब आ जाओ, मेनी इलेक्ट्रॉन सिस्टम तो समझ ही रहे हो, जिसमें एक से ज्यादा हो गया, H या H minus, L I N A S, ये सब आ गया। वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम में एनर्जी के थियरी को डील करता है बोर्स थियरी। एनर्जी के कॉन्सेप्ट को डील करता है कौन? आप जो कुछ भी इसमें एनर्जी के बारे में जानेंगे और सीखेंगे, कौन डील करेगा? और मेनी इलेक्ट्रॉन सिस्टम में एनर्जी को डील करता है क्लेचकोवस्काइज रूल। गलियाए नहीं है बे, साइंटिस्ट का नाम है। एक बार फिर से बोले, Klechkowski's N plus L rule. क्या क्या नाम रख लेता है, हम लोगों से पूछ लेता। हम लोगों के यहाँ बड़ा प्यारा प्यारा नाम होता है, गुड्डू, मिड्डू, पिंटू, चिट्टू, सिंटू, बिट्टू, महेश, नहीं गणेश, सुरेश, दिनेश, दिलीप, संदीप, प्रदीप। मम्मी पापा बड़ा प्यार से नाम रखते हैं, उसके बाद दुनिया सबके नाम में या वा टा का चा सब लगा देती है। नहीं, महेश हुआ, गणेश हुआ, सुरेश हुआ, यही होता है ना, अ, दिल, दिलीप हुआ, ऐसे ही करते। लग रहा है जिंदगी से मोहब्बत नहीं रही। कुछ नाम में बेटा नहीं जोड़ा जा सकता, अगर जोड़े तो परमपिता परमेश्वर को प्यारे हो जाओगे। कभी ट्राई करके देखना सपने में भी।
इसीलिए ये लोग ऐसा नाम रखता है। तुम लोगों के नाम में भी जुटता है। जैसे बेटा क्या नाम है तुम्हारा? आयुषी। तो इसका कैसे हम लोग ऑपरेशन करते हैं? आयुषिया। तुम्हारा नाम? आकृति। ये जान के अभी सोच के ऐसा बोली कि जिसमें डिफ़िकल्ट हो जोड़ना। नहीं, यही बात ही है। तुम्हारा नाम सोनी है। सबसे अच्छा ऑपरेशन होता है पूजा नाम का। पूजिया। हाँ? बेटा कुछ नाम रिस्पेक्ट से लेते हैं। चलो देखो। तो एनर्जी के लिए दो सिस्टम। हम लोगों ने रेडियस के लिए दोनों सिस्टम में अलग अलग नहीं डिफाइन किया, लेकिन एनर्जी को वाकई दोनों सिस्टम में अलग अलग तरीके से डिफाइन करना हो। वन इलेक्ट्रॉन सिस्टम में पूरी एनर्जी को डील कौन सा थियरी करेगा? बोर्स थियरी। अब कैसे डील करेगा ये आगे देखते हैं। और जबकि मेनी इलेक्ट्रॉन सिस्टम में पूरी एनर्जी को डील करेगा N plus L rule. Scientist का नाम याद रखना ज़रूरी नहीं, आप N plus L rule simple बोले, ठीक है। अब इस चीज़ को अलग अलग करके पढ़ना पड़ेगा। एक बार पढ़ना पड़ेगा आपको कौन सा? वन इलेक्ट्रॉन, फिर एक बार पढ़ना पड़ेगा एनर्जी के लिए। आप बेसिकली एटॉमिक स्ट्रक्चर का पार्ट वन पढ़ रहे हो। हमने बोला आपसे बेटा कि एटॉमिक स्ट्रक्चर आप दो पार्ट में पढ़ेंगे, एक पार्ट फ़िज़िकल और एक पार्ट इनऑर्गेनिक। इनऑर्गेनिक में आप उसका क्वालिटेटिव पार्ट पढ़ रहे हो, जिसमें किसी भी चीज़ का मतलब कैलकुलेशंस हम लोग नहीं करेंगे, थियोरेटिकल पार्ट पर्टिकुलरली वैसा पार्ट हम लोग इनऑर्गेनिक में कवर करेंगे जिसको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से मतलब है, क्योंकि इस पार्ट का पूरा फोकस, इस चैप्टर का ही पूरा फोकस क्या अपना? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लर्न करना, एलिमेंट बोलने के साथ उसका एटॉमिक नंबर, ग्रुप नंबर और कॉन्फ़िगरेशन अपने दिमाग में तुरंत क्लिक करे। इस चैप्टर का पूरा फोकस ही वही है। और कॉन्फ़िगरेशन आप लिखते हो एसपीडीएफ में, फिर एसपीडीएफ को तोड़ते हो बॉक्स में। इसीलिए हम लोगों ने इस पार्ट में सेल, सबसेल और ऑर्बिटल पर अपना पूरा फोकस बनाया हुआ है। और ये जो आप कॉन्फ़िगरेशन लिखते हो नाइन टेन से थोड़ा तो आइडिया है या हमने भी करवाया है, ये एनर्जी पर बेस्ड होता है। क्या बोलते हो बेटा, बढ़ते हुए एनर्जी के क्रम में इलेक्ट्रॉन अपन ऐड करते हैं, तो एनर्जी के बारे में आना चाहिए ना। तो बाकी चीजें तो इसका, इसकी भूमिका थी, असली चीज एनर्जी ही है। यही एनर्जी जब आप सीखोगे तब जाकर के आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना शुरू कर पाओगे, जिसको अगले क्लास में हम लोग करते हैं। चलिए नोट करवाते हैं आपको, स्टार्ट कीजिए नोट करना, तेजी से स्टार्ट कीजिए। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग अगले क्लास में, आज Suborbits से ऑर्बिटल्स पर नहीं जा पाए, नेक्स्ट क्लास में ऑर्बिटल्स पर पहुँच जाए। क्या क्या चाहिए? पीडीएफ चाहिए।
बड़े हाइब्रिड बच्चे हो यार। अच्छा वहाँ जाके आराम से लिखते हो। चलो नोट करो।